इनको तो आत्मचिंतन करना चाहिए कि हमारे ज़िले में जहाँ का मैं एमपी हूँ, वहाँ पे इस तरह की बड़ी घटना घट गई, संवेदना व्यक्त करने के बजाय ये जंगल राज कर रहे हैं। इसका मतलब ये घटना प्रायोजित घटना है। वर्तमान की सरकार को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन bihar की जनता सब जानती है कि जब तक ये लोग सत्ता में थे तब तक इनको सब चीज़ अच्छा दिख रहा था। देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जी किसी के शरण में नहीं गए हैं, ना तेजस्वी जी किसी के शरण में गए हैं, ना कांग्रेस पार्टी किसी के, कोई किसी के शरण में नहीं जाता राजनीति में। बिल्कुल बिल्कुल वही लोग होंगे जो सरकार को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं, और माननीय मुख्यमंत्री जी छोड़ेंगे नहीं, निश्चित रूप से जांच करवाएंगे।
वजह क्या हो सकती है?
अभी देखिए, सिटी के जो अपराधी थे, जो दो घटना एक दिन घटी जिसके लिए बीजेपी के लोग छाती पीट रहे थे कि ये जंगल राज है, जंगल राज है, जाँच में क्या पता चला? स्वास्थ्य विभाग को तो भाजपा के लोगों ने एकदम चौपट करके रख दिया है, चारों तरफ गंदगी का अंबार है, कोई मतलब साफ सफाई का ख्याल नहीं। मरीज के पास यदि उसका अटेंडेंट है, किसी को कहीं इलाज कराने जाना है तो स्थिति ऐसी बन गई है कि बिना चढ़ावा का कहीं कोई काम नहीं होता।
नमस्कार, आप news4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। बीजेपी फायर ब्रांड नेता Giriraj Singh ने कहा कि bihar में जंगल राज आ चुका है, 200% bihar में जंगल राज है। जिस तरह से गठबंधन की सरकार बनी है, इससे यही उम्मीद की जा सकती है। हमारे साथ बात करने के लिए हैं कांग्रेस विधायिका प्रतिमा जी। कैसे देख रहे हैं जिस तरह से बेगूसराय में जो अंजाम दिया है अपराधियों ने, उससे उसको लेकर के आपका क्या कहना है? लगता है कि bihar में जंगल राज आ चुका है?
देखिए, जंगल राज, जंगल राज, जंगल राज कहाँ है? जिस तरीके से भाजपा के लोगों ने नामाकरण किया है, ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण और दुखद बात है। जब से ये सत्ता से बाहर गए हैं, इनको सिर्फ जंगल राज दिख रहा है। सबसे बड़ी बात है कि बेगूसराय का एमपी कौन है? इनको तो आत्मचिंतन करना चाहिए कि हमारे ज़िले में जहाँ का मैं एमपी हूँ, वहाँ पे इस तरह की बड़ी घटना घट गई, संवेदना व्यक्त करने के बजाय ये जंगल राज कर रहे हैं। इसका मतलब ये घटना प्रायोजित घटना है। वर्तमान की सरकार को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन bihar की जनता सब जानती है कि जब तक ये लोग सत्ता में थे तब तक इनको सब चीज़ अच्छा दिख रहा था। सत्ता के बाहर जाते ही प्रायोजित आपराधिक घटनाएं बढ़ गई हैं, ये सब लोग जानता है।
उन्होंने कहा कि बोए बो, बोए पेड़ बबूल के तो आम कहाँ से पाएंगे। नीतीश कुमार तेजस्वी के शरण में जा चुके हैं, उनके पास अब कोई ऑप्शन नहीं बचा है और उम्मीद ऐसे सरकार से अब यही की जा सकती है। तो आप मानते हैं इस बात के?
देखिए देखिए माननीय मुख्यमंत्री जी किसी के शरण में नहीं गए हैं, ना तेजस्वी जी किसी के शरण में गए हैं, ना कांग्रेस पार्टी किसी के, कोई किसी के शरण में नहीं जाता राजनीति में। एक विचारधारा के लोग जब होते हैं, जब जनता का डिमांड होता है तो लोग एक जगह आते हैं। जब आए हैं तो अभी आपको पता होगा कि bihar की जनता के अंदर जितना खुशी का माहौल है, इसका मैसेज पूरे देश में गया है और देश के लोग भाजपा को उखाड़ फेंकना चाहते हैं। इससे बखलाए हुए भाजपा के नेता सब bihar में शरण ले लिए हैं और बैठ के अनाप शनाप बयानबाजी कर रहे हैं, यहाँ आपराधिक घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं। यदि जांच होगी तो पता चल जाएगा कि इसके पीछे किसका हाथ है।
इसके पीछे आखिर कौन हो सकता है, वजह क्या हो सकती है?
बिल्कुल बिल्कुल वही लोग होंगे जो सरकार को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं, और माननीय मुख्यमंत्री जी छोड़ेंगे नहीं, निश्चित रूप से जांच करवाएंगे।
अपराधियों पर कार्रवाई होगी?
बिल्कुल कार्रवाई होगी। अभी देखिए सिटी के जो अपराधी थे, जो दो घटना एक दिन घटी, जिसके लिए बीजेपी के लोग छाती पीट रहे थे कि ये जंगल राज है, जंगल राज है, जांच में क्या पता चला किस तरह से उनकी हत्या हुई थी। तो ये जितने भी मर्डर हो रहे हैं, जितनी भी आपराधिक घटनाएं घटी हैं, ये प्रायोजित है।
अच्छा मैडम, एक बात, एक सवाल तो यह भी उठ सकता है ना कि नीतीश कुमार कहते हैं कि bihar में जनता का राज है, लेकिन जिस तरह से एक महीने की सरकार बनी हुई और लगातार लॉ एंड ऑर्डर जिस तरह से देखा जा रहा है, तो bihar में तो ये कहना तो मुश्किल हो, होगा ना कि bihar में जनता का राज है।
देखिए bihar में जनता का राज है। जब किसी, आप एक चीज़ जान लीजिए, बेरोजगारों को भड़का करके, उसको बहला फुसला करके आप कुछ भी करा सकते हैं। तो भाजपा की तो आदत है, गोधरा कांड वाले लोग केंद्र में बैठे हुए हैं, ये क्या करा सकते हैं आप समझ सकती हैं।
लेकिन आ, सवाल तो राज्य सरकार पर भी उठ, उठ रही है।
देखिए राज्य सरकार कंट्रोल कर रही है ना, हमारे जितने भी पदाधिकारी हैं, पुलिस ऑफिसर हैं, उस पर एकदम नज़र बनाए हुए हैं। दो दिन के अंदर में अपराधी पकड़ा गया सिटी का, अभी कल की घटना है, निश्चित रूप से सारे पकड़े जाएंगे और उसका खुलासा भी होगा कि इसके पीछे किसका हाथ है।
लेकिन आपको नहीं लगता है कि इन सब चीज़ों को लेकर के समीक्षा होने की ज़रूरत है?
देखिए माननीय मुख्यमंत्री जी कोई आज मुख्यमंत्री नहीं बने, विगत सत्रह वर्षों से bihar का नेतृत्व कर रहे हैं और इतने दिनों में एक राज्य के मुखिया के लिए ये निश्चित रूप से बताने की ज़रूरत नहीं, उनको पता है कि कौन क्या कर रहा है और सही समय पे सही एक्शन लेंगे, ये मुझे पूरा विश्वास है।
विपक्ष का यह भी कहना है कि जहां से जहां नीतीश कुमार bihar को उत्थान किए, फिर वापस वहीं पे ला करके वो पटक दिए।
कौन कहता है? मैंने आपके साथ रहे तो bihar का विकास हो गया। अभी जाके देखिए पीएमसीएच में स्वास्थ्य विभाग को तो भाजपा के लोगों ने एकदम चौपट करके रख दिया है, चारों तरफ गंदगी का अंबार है, कोई मतलब साफ सफाई का ख्याल नहीं। मरीज के पास यदि उसका अटेंडेंट है, किसी को कहीं इलाज कराने जाना है तो स्थिति ऐसी बन गई है कि बिना चढ़ावा का कहीं कोई काम नहीं होता, लेकिन धीरे धीरे उसमें सुधार हो रही है। ये सब चीज़ भाजपा के लोगों को नहीं दिखता है। भाजपा के लोग डरे हुए हैं कि इसका मैसेज पूरे देश में जा रहा है और आने वाले समय में भाजपा का सफाया हो रहा है।
लेकिन विपक्ष तो ये न, ये कहा है कि महागठबंधन से लोग जनता का उम्मीद उठता जा रहा है।
देखिए उनके कहने से अभी तो चुनाव हुआ नहीं, उनके कहने से तो नहीं ना होगा, ये तो चुनाव आएगा पता चलेगा कि उठा है कि नहीं उठा। ये तो देश में मैसेज, जैसे राहुल गांधी जी भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं तो इन्होंने अपने एक नेत्री को लगाए हुए हैं कि आप उनके खिलाफ बोलिए, जो कि उनका पर्दाफाश हुआ। उन्होंने कहा कि विवेकानंद जी को इन्होंने प्रणाम भी नहीं किया और कन्याकुमारी से इन्होंने पदयात्रा शुरू कर दी। जब वीडियो आया तो पता चला कि राहुल जी राहुल जी एक संस्कारी व्यक्ति हैं, वैसे परिवार से आते हैं जिसका परिवार ने देश को बचाने के लिए बलिदान दिया। तो इन लोगों का काम ही है आरोप प्रत्यारोप करना। ये लोग कभी नहीं चाहते हैं कि देश में शांति और भाईचारा कायम हो।
कांग्रेस शुरू से इन सब चीज़ों का विरोध करते आया, अगर कोई सरकार में रहे तो भी ना रहे तो भी। क्या आपको नहीं लगता है कि जिस तरह से अपराधियों का बोलबाला बढ़ता जा रहा है, आप मानती हैं ना इस बात को कि क्यों?
देखिए, कोई भी हो, किसी भी राज्य में हो, अपराधियों का मनोबल बढ़ना बिल्कुल सही नहीं है, इसका मैं कड़ी निंदा करती हूँ। दूसरी बात कि जिस तरह से बेगूसराय में घटना को अंजाम दिया गया है, ये कहीं ना कहीं किसी पूर्व नियोजित कार्यक्रम के तहत इस तरह की घटना, bihar में इस तरह की घटना कभी नहीं, ये तो एकदम तालिबानी तरीके का अंजाम दिया गया है कि बाइक से जा रहे हैं और गोली बरसाते हुए जा रहे हैं। तो ये निश्चित रूप से इसकी जांच होगी तो पता चलेगा कि इसके पीछे किसका हाथ है और अपराधी बख्शे नहीं जाएंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
तो आपने सुना कि क्या कुछ कहना है कांग्रेस विधायिका प्रतिमा जी का, साफ साफ इन्होंने कह दिया है कि इस घटना के पीछे बहुत बड़ी साजिश है और जब कार्रवाई होगी तो निश्चित तौर पर दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। जिस तरह से गोधरा कांड के लोग आज केंद्र में बैठे हुए हैं, वो लोग क्या दूसरे को नसीहत देने में लगे हुए हैं। इस खबर बस इतना ही, बने रहिए news4Nation के साथ। अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए। धन्यवाद।